हलो असलाम अलेकम जी जी मेरी जान कौन साब हो रहे हैं कहां से जी फरमाएं क्या पूछना चाहते हैं जी मेरी जान फरमाएं क्या पूछना चाहते हैं जी मेरी जान फरमाएं क्या पूछना चाहते हैं मेरी जान ये पूरे पूरा पाकिस्तान तो बहुत बड़ा पाकिस्तान तो बहुत बड़ा पाकिस्तान तो बहुत बड़ा पाकिस्तान तो अगर आप बर्फानी आलाके में चले जाएंगे जहां बर्फ इस वक्त पड़ रही है, तो वहां तो नहीं अलगेगी ना उस वक्त, यह जहां मोसा आपका आलाका है, यह जो जितने भी आलाके हैं, यह हमारे पंजाब के सिंद के, के, पीके के, इन सब में यह लग जाती है, और इसी तरह बलोचस्तान में सिप्रिंग लेकर याद रखें सिप्रिंग के लिए जितनी विबारिया फसलें होती हैं उनके लिए पानी की वो वाफर मिकदार पानी चाही होता है ठीके तो पानी अगर आपके पास है मौजूद है तो इन्शालत आला वो लगेगी क्या दोड हमारे पास नहरा का पानी भी असार डिवैल भी मौजूद है तो उस तीज़र में तो कितरे पानी की दूर्ट होगी का आप मैं जब बहारिया फसल लगाएंगे ना है तो उस वक्त आपने इसके लिए याद रखें पानी का मैंने पूरा शेडूल दे रखा है कि कब आपने इनको पानी लगाना होता है जो पानी जो है जादा तार यह होता है कि 20-25 दिन के बाद इसको पहला पानी लगाते हैं फिर यह होता है जब यह इस पे फूल और बनने लगते हैं उस वक्त लगाते हैं या फलिया बनने लगते हैं तो उस वक्त आपाशी बहुत जरूरी होती अगर बारिश हो गई है तो आप कोई मिनिस्टर हैं या मैंनी है या कोई है अगर तो आपका कई दफाव फोटो खिंचवाने के लिए भी उदर बारिश हो रही होती है तो उन्होंने छतरी लिए होती है और पानी वो पौदा लगाते हैं और पानी भी लगा देते हैं डालते हैं वो तो फोटो खिंचवाने के लिए होता है अगर बारिश हो रही हो तो बारिश में तो नहीं पानी लगाते हैं अगर आपका अब आपके ने मोंग ना लगाई है अभी तो आपने लगानी है जो खरीफ खरीफ कर आप जब लगाएंगे वो आपने लगानी है जून और जुलाई में वस्त जून से लेके वस्त जुलाई तक लगानी है ठीक है ना अच्छा लगाई फिर बात सिद्धी करें ना कि मैंने लगाई वी है उसको आप मेरी जान इस तरह करें उसकी मट्टी जो है ना वो एक मुठी में लें और उसको मुठी में बाल बनाएं अगर तो एक गेंद बन जाती है तो बिखरती नहीं है तो पानी की जरूरत नहीं है अगर बिखर जाए ना फिर पानी की जरूरत है ये तो सिंपल सा तरीका मैंने बता रखा है कितनी दफ़ा मैं बताता हूँ मेरे जान कि आप जो है इसको जैसा ये यद रखें तीन पानी देने होते हैं ज्यादा ये जो क्राप है ना हमारी मौंग की पहला पानी को तीन अफते बा देते हैं दूसरा फूल आने पे देते हैं और तीसरा फ्रियां लगने पे देते हैं अगर उस वक्त बारे शोज़े तो जड़ूरी तो नहींगे अपने पानी दें आज मेरी पसल को सारू हो गई हैं 18 दिन अभी दो दिन और देख लें तिन अगर आपकी बहुत गर्मी बहुत जादा शुरू हो गई है और अगर गश्मीन खुशक है बहुत जादा और आप बॉल बनाते हैं हाथ में उठाके मटी का और मटी का बाल नहीं बनता और वो बिखर जाती है तो पानी दे दे तो फिर क्या जरूरत है या अच्छा सब्सक्राइब यह पुर्टबान यह सब्सक्राइब यह जो आप हमारे लागे मेरे सब्सक्राइब जो पैंडी मैसलीन का पैंडी हाँ जी इसी के साथ मुतलिक है आपका सुआल इसी से मुतलिक है या आपका अलाइदा से मुतलिक है जी मेरी जान पूछे यह सर हमारे इनाके मेरे सर जो जो जहर है जड़ी मूटिया फ़तम करने के लिए पैंडी मैसलीन को रोनी के बाद पानी में टाल देते हैं सर जी जी तो यहां पिर रोनी के बाद उपर सफ्रेर करते हैं वो भी ठीक है ये भी ठीक है और फर्माइए तेक है बिसमिल्लाः इस प्रोग्रेम का इखताम सुरह खूद की इस आयत के तर्जमा पर कर रहा हूं ऐए मेरी गौम इनसाफ के साथ नाप तोल पूरा किया करो और लोगों को उनके चीजें कम न दिया करो सदक लाह लाजीम पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बंगला देश से कॉल्स जुम्मा के सिवा रोजाना सुबह ग्यारा से दुपहर एक बजे तक ले जाएंगी और यौरप और बेरूने मुमालिक से कॉल्स शाम चार बजे से पांच बजे तक ली जाएंगी इन आखात पर 0333-5121-879 पर डॉक्टर अश्रफ साहिबजादा से राप्ता करें शुक्रिया